हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अगर आपने पहली बार विजिट किया जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सिलेक्ट कर लेना। उसी के साथ साथ FREE STOCK MARKET CLASSES इस चैनल को भी चाहो तो सब्सक्राइब कर सकते हो। यहाँ पे भी बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सिलेक्ट करके यहाँ पे रख लेना। उसी के साथ साथ अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो आप लोगों को लिंक भी ऊपर आई बटन पे या नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी इसी चैनल से रिलेटेड, तो आप सब्सक्राइब करके रख सकते हो। एंड आज के दिन आप देख सकते हो बहुत सारे वीडियोस आ चुके हैं, सभी वीडियो के लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए हैं। तो चले दोस्तों फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर, बहुत सारे स्टॉक्स कवर करने, तो फटाफट एक एक चीज़ को कवर कर लेते हैं। सबसे पहले स्टार्ट करेंगे अमेरिकन बाजार से। अमेरिकन बाजार में ज़बरदस्त तेज़ी देखने को मिल रही है। आप देख सकते हैं यहाँ पे 600 पॉइंट की तेज़ी है, ऊपर नीचे होता रहेगा, 600, 550, 580 ये चलता रहेगा, 2% के आसपास की तेज़ी है। अगर इसी तरीके की तेज़ी रहेगी एंड क्लोजिंग भी अगर अच्छी रहती है तो डेफिनेटली कल के दिन भी हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं हमारे बाजार की ओपनिंग भी शानदार हो सकती है। नेक्स्ट अगर हम लोग यहाँ पे बात करेंगे दोस्तों तो एम टार टेक्नोलॉजी अगर आपके पास है ज़रूर कंटिन्यू कर लेना। मैंने आप लोगों को बताया रिन्यूएबल एनर्जी से रिलेटेड, क्लीन एनर्जी से रिलेटेड ये भी एक अच्छा स्टॉक नज़र आता है। नेक्स्ट बात करेंगे मदरसन सुमी वायरिंग, जो हम लोगों को डीमर्ज होते अलग होते हुए देखने को मिला था। फिलहाल आज के दिन 5.5% यहाँ पे तेज़ है। बुरी कंपनी नहीं है, अच्छी कंपनी है, अभी अभी अलग होते हुए देखने को यहाँ पे मिली है, तो आप चाहो तो कंटिन्यू कर सकते हो। नेक्स्ट अगर हम लोग यहाँ पे बात करेंगे दोस्तों तो, अ, Adani total gas, Adani total gas की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो आज देख सकते हो लगभग 20% की तेज़ी देखने को मिली, राइट। अदानी के स्टॉक उसी प्रकार के होते हैं दोस्तों, अ, मतलब गिरेंगे तो सर्किट के साथ, भागेंगे तो तर-, सर्किट के साथ, मतलब इतनी बड़ी कंपनी होने के बावजूद इस प्रकार का खेल हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल जाता है। अदानी टोटल गैस भी इसी प्रकार आज भागते हुए देखने को मिला है। नेक्स्ट बात करेंगे BCG। BCG अगर हम लोग बात करें दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे ऑपरेटर का वास्तव है इस कंपनी में। अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो यहाँ पे अपर सर्किट लोअर सर्किट का खेल चलता रहता है, सो संभल कर रहना चाहिए, इतना ही कहना चाहूँगा। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करेंगे खेतान केमिकल से रिलेटेड, आज आप देख सकते हो दोस्तों ये कंपनी 20% भागी। इसमें सीखने को क्या मिलता है? इसमें सीखने को यही मिलता है दोस्तों, एक माइक्रो कैप कंपनी मतलब गिरेगी तो वो भी वैसे एंड भागेगी तो वो भी वैसे, तो ये दोनों चीज़ें देखने को यहाँ पे मिल जाती है। मतलब अगर आप चेक भी करोगे तो इस कंपनी में पिछले एक महीने में या फिर छः महीने की गिरावट भी अगर मैं आप लोगों को दिखा दूँ ऊपर से तो देख सकते हैं ये देखिए 30% डाउन है। सो ये बात आपको पता होनी चाहिए कि माइक्रो कैप स्मॉल कैप किस तरीके का परफॉर्मेंस दिखाते हैं। कंपनी बुरी नहीं है बट रिस्की कंपनी है। नेक्स्ट बात करेंगे ITC। ITC अच्छा करते हुए देखने को मिल रहा है, धीमे धीमे करके आगे यहाँ पे बढ़ रहा है। 170 का लेवल के आसपास ITC जाते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुका है। फॉरेन इन्वेस्टर का कमबैक ITC के लिए एक अच्छा खासा वरदान साबित हो चुका है। नेक्स्ट बात करेंगे सेम वही चीज़ इंडिया मार्ट के लिए भी, रिस्की कंपनी है, खराब कंपनियां नहीं है। जितना यहाँ पे हम लोग को वॉलेटिलिटी देखने को मिलेगी, क्योंकि ये भी अगर हम लोग बात करें तो एक मिड कैप क्वालिटी की कंपनी देखने को यहाँ पे मिल जाती है। सो ज़रूर ये वॉलेटिलिटी के साथ ही आप लोगों को डील करना पड़ेगा अगर आपके पास small cap micro cap type की कंपनी रहेगी, मिड कैप टाइप की कंपनी है तो। नेक्स्ट बात करेंगे LIC। LIC की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, अभी भी वीकनेस नज़र यहाँ पे आती रहती है। वीकनेस मतलब अगर हम लोग देखा जाए तो कंपनी का साइज़ इतना बड़ा है, प्लस गवर्नमेंट कंपनी है, आगे भी फर्दर स्टेक सेलिंग यहाँ पे होगी, तो जो मार्केट में जो पॉजिटिविटी हम लोग को देखने को मिल रही है वो तो फिलहाल है नहीं यहाँ पे। एंड ऐसे चलते हम लोग अगर हम लोग बात करें तो ऐसे कंपनी में यूजुअली हम लोग को गिरावट कंटिन्यू रहते हुए देखने को मिल सकती है। TTML की बात करें, सेम ऑपरेटर ड्रिवन स्टॉक कभी भी ऊपर नीचे यहाँ पे चलता रहेगा। नेक्स्ट अगर हम लोग यहाँ पे बात करेंगे दोस्तों ट्राइडेंट, ट्राइडेंट अगर देखा गया तो अच्छा स्टॉक है, बट यहाँ पे भी जब भी अच्छा खासा बाजार में रिस्पॉन्स आता है इसमें भी हम लोग को अपर सर्किट देखने को यहाँ पे मिलता रहता है। बिजनेस खराब नहीं है ट्राइडेंट का, तो अगर आप चाहो तो कंटिन्यू कर सकते हो। देन बात करेंगे latent view. Latent view risky company है, बहुत ज़्यादा रिस्की कंपनी है यहाँ पे, बट फॉर्चून 500 के इनके कुछ क्लाइंट्स है, इसके चलते ये कंपनी हमेशा हम लोग को फोकस में देखने को यहाँ पे मिल जाती है। सो, बहुत सारे लोगों ने इस कंपनी को टॉप लेवल से खरीद के रखा है, इतना ही मैं उनको कह सकता कि ये लॉस में बेचने वाली तो कंपनी बिल्कुल भी नहीं है। नेक्स्ट बात करेंगे टाटा पावर रहेगा तो आप जरूर यहाँ पे कंटिन्यू कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, प्लस माइनस होता रहेगा दोस्तों, मार्केट अब इसी तरीके से यहाँ पे चलता है। नेक्स्ट बात करेंगे दोस्तों इन्फोसिस। यस, इन्फोसिस का एडीआर आप देख सकते हो, अमेरिकन बाजार में इन्फोसिस छः परसेंट के तेज़ी के साथ यहाँ पे भागते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। प्लस उसी के साथ साथ अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो विप्रो की भी अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पे आज के दिन ढाई परसेंट भागा। एंड विप्रो के एडीआर की भी बात करें तो आप लोग देख सकते हैं न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज में विप्रो भी हम लोग को साढ़े पाँच परसेंट के आसपास की तेज़ी दिखाते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो नो डाउट हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं पूरे अमेरिकन बाजार में अच्छी खासी तेज़ी देखने को मिल रही है, उसी का नतीजा है इनमें भी हम लोग को तेज़ी देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। अगेन कहना चाहूँगा दोस्तों, तेज़ी मंदी ये चलता रहता है, कंपनी का ओवरऑल परफॉर्मेंस देखना होता है एंड ओवरऑल परफॉर्मेंस के हिसाब से बात करें ये सारे दिग्गज कंपनीज है तो ज़रूर इनमें इन्वेस्टमेंट आप लोग कंटिन्यू रख सकते हो। IEX की बात करें दोस्तों तो ये भी एक अच्छी कंपनी है यहाँ पे। अगेन एंड अगेन यही कहना चाहूँगा, जो लोग जस्ट अभी अभी आए हैं, मुझे तो ऐसा लगता है उन्होंने तो लॉस में भी बेच दिया होगा प्रेशर के साथ चलते। जो लोग पुराने हैं वो यहाँ पे अच्छे खासे प्रॉफिट पे बैठे हुए हैं, तो IEX भी कोई खराब कंपनी यहाँ पे है नहीं। प्लस यहाँ पे अगर हम लोग बात करें जो नए नए हम लोग को नॉर्म्स यहाँ पे देखने को मिले थे, इसके चलते प्राइवेट प्लेयर्स भी हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं इनके प्लेटफॉर्म के ऊपर आते हुए मतलब पहले भी देखने को मिले थे, प्लस गवर्नमेंट भी यहाँ पे ज्वाइन करेगी। सो डेफिनेटली इनके वॉल्यूम्स यहाँ पे बढ़ेंगे तो अल्टीमेटली कंपनी को लॉन्ग टर्म में बेनिफिट यहाँ पे मिलने वाला है। नेक्स्ट बात करेंगे IRCTC। सो IRCTC भी अच्छी कंपनी है, ऑलरेडी मैं आप लोगों को यहाँ पे बता चुका हूँ, ये प्लस माइनस का खेल तो यहाँ पे चलता रहता है। हाँ, सरकारी कंपनी तो वो रिस्क तो हमेशा यहाँ पे हमारे साथ रहेगा ही रहेगा। नेक्स्ट बात करेंगे दोस्तों लक्ष्मी ऑर्गेनिक। लक्ष्मी ऑर्गेनिक कैसा कंपनी है, बहुत सारे लोग कमेंट सेक्शन में पूछते हैं सर क्या हमने ऐड करना चाहिए, बेच देना चाहिए, खरीदना चाहिए। देखिए दोस्तों ये चैनल कोई रिकमेंडेशन वाला चैनल नहीं है। अगर आ, आ, मतलब बोलते हैं ना, अगर आपको ये इस तरीके का गाइडेंस चाहिए तो आप डायरेक्टली म्यूचुअल फंड के थ्रू ही आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। ये चैनल इसीलिए बनाया कि अगर आपको खुद से मार्केट सीखना है, अगर आपको खुद से रिस्क लेना है तो आप चाहो तो इस चैनल का यहाँ पे मतलब सपोर्ट वे में यहाँ पे क्या कर सकते हो, इस्तेमाल यहाँ पे कर सकते हो। तो लक्ष्मी ऑर्गेनिक दोस्तों कंपनी तो अच्छी है, खरीदना है नहीं खरीदना वो कंप्लीटली आप लोग आप लोगों का डिसीजन होना चाहिए। जब तक आप खुद डिसीजन लेकर आगे नहीं बढ़ते हो एंड मिस्टेक्स नहीं करते हो, अगर आप खुद डिसीजन लोगे मिस्टेक्स भी होगी, मिस्टेक से आप लोगों को लॉस भी हो सकता है, बट जब तक ये चीज़ें अगर आप प्रोसेस में नहीं आओगे तब तक आप मार्केट सीख नहीं पाओगे। अगर आपको खुद से सीखना है, मैं उन लोगों की बात कर रहा हूँ, वरना मैंने आप लोगों को बताया कि अगर आपको खुद से सीखना नहीं है तो डेफिनेटली आप म्यूचुअल फंड के साथ आगे बढ़ सकते हो, वो आप लोगों का पैसा ईजिली मैनेज कर लेंगे। बट अगर आपको खुद से इक्विटी सीखना है, मार्केट सीखना है, तो आपको खुद से रिस्क यहाँ पे लेना ही पड़ेगा।
अभी लक्ष्मी ऑर्गेनिक की बात करें तो कंपनी खराब नहीं, बिल्कुल नई कंपनी है, रिस्की कंपनी अभी अभी लिस्ट हुई है एंड प्लस ग्लोबल प्रेजेंस भी इनका हम लोगों को देखने को मिल जाता है, तो डेफिनेटली अच्छी कंपनी आप कंटिन्यू यहाँ पे कर सकते हो। नेक्स्ट बात करेंगे सिमिलर वे HAPPIEST MIND अगर आप लोगों के पास यहाँ पे रहेगा तो HAPPIEST MIND टेक्नोलॉजी अच्छी कंपनी जरूर कंटिन्यू करना, ये तेजी मंदी चलती रहती है, मैं बार बार आप लोगों को यहाँ पे बता रहा हूँ। नेक्स्ट बात करेंगे दोस्तों तो ADANI WILMAR, ADANI WILMAR भी अच्छी कंपनी है, जैसे मैंने आप लोगों को यहाँ पे बताया है। हाँ, वैल्यूएशन के चलते अदानी के स्टॉक्स हमेशा चर्चे में यहाँ पे रहते हैं, वो डिस्प्यूटेबल पार्ट तो ज़रूर है, बट अदानी का फिलहाल को मतलब बोलते हैं ना, अदानी का इरा यहाँ पे चल रहा है, तो अदानी के स्टॉक्स को खरीदने के बाद उनको लॉस में मत भेज देना, आप लोगों के प्राइस तक वो कब पहुँच जाएंगे आपको भी नहीं पता चलेगा, इतना तेज़ी से अदानी के स्टॉक्स यहाँ पे भागते हैं। तो ये रिस्क तो हमेशा बनी रहती है, क्योंकि कुछ अदानी के स्टॉक अभी टॉप लेवल से हम लोग को फिफ्टी परसेंट भी डाउन देखने को मिले हैं। सो इस प्रकार की सभी रिस्क आप लोगों को झेलनी आनी चाहिए, क्योंकि ये स्टॉक उसी प्रकार का परफॉर्मेंस यहाँ पे देता है। नेक्स्ट बात करेंगे दोस्तों, यहाँ पे बहुत सारे लोगों के कमेंट भी आ रहे थे, सर आज के दिन ZERODHA UPSTOX, इनमें कुछ हम लोग को टेक्निकल इश्यूज भी यहाँ पे देखने को मिले थे। तो दोस्तों आप लोग यहाँ पे देख सकते हो क्लाउड फ्लेयर से रिलेटेड अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो इससे रिलेटेड क्लाउड फ्लेयर से रिलेटेड इश्यूज देखने को यहाँ पे मिले थे, बट आफ्टर ऑल यहाँ पे सारी चीज़ें हम लोग को नॉर्मलाइज होते हुए देखने को मिल चुके हैं और ये जितने भी इश्यूज है वो अभी हम लोग को फिक्स होते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुके हैं। सो इस तरीके के बहुत सारे ग्लिचेस देखने को मिलते हैं, खास करके और ट्रेडर्स के लिए ये इस तरीके मतलब जो भी टेक्निकल इश्यूज ग्लिचेस जो रहते हैं वो बहुत ज़्यादा मतलब रिस्की साबित हो जाते हैं कभी-कभी, क्योंकि उनको पता है उनके पोजीशंस ओपन रहते हैं, सेकंड सेकंड्स में ट्रेड करना पड़ता है, बहुत ही ज़्यादा अलर्टनेस रहता है। इन्वेस्टर के हिसाब से बात करें तो ओके ओके हम लोग यहाँ पे बोल सकते हैं। सो जस्ट एक इन्फॉर्मेशन था, सब कुछ अभी यहाँ पे हम लोग को ठीक देखने को यहाँ पे मिल रहा है। नेक्स्ट अगर हम लोग यहाँ पे बात करें दोस्तों तो जाते जाते एक बार अमेरिकन बाजार भी यहाँ पे देखना चाहेंगे, तो अमेरिकन बाजार भी आप देख सकते हैं यहाँ पे अच्छा खासा अभी भी फिलहाल तेज़ देखने को मिल रहा है। मैं एक बार रिफ्रेश भी कर लेता हूँ तो आप लोग देख सकते हो कि फिलहाल भी सिक्स जीरो एट मतलब दो परसेंट की तेज़ी के साथ अमेरिकन बाजार आज भी हम लोग को कंटिन्यू ही देखने को यहाँ पे मिल रहा है। Then दोस्तों अगर हम लोग कोई आखिरी कंपनी की बात करेंगे तो ये वो कंपनी है रेमंड। यस, रेमंड की अगर हम लोग बात करें, कंपनी ने बड़ा ऐलान किया है कि दो हज़ार पच्चीस तक वो यहाँ पे खुद को डेट फ्री करने वाले। प्लस रेमंड की अगर हम लोग बात करें तो एक ज़बरदस्त उन्हीं के यूनिट का हम लोग कह सकते हैं एक I P O भी वो बाजार में यहाँ पे फिलहाल तो लाने वाले हैं। सो रेमंड अगर देखा गया तो टेक्सटाइल इंडस्ट्री से जुड़ी हुई बहुत बड़ी कंपनी। अगर आप इसका इस साल का परफॉर्मेंस देखोगे तो अच्छा है, मैक्सिमम परफॉर्मेंस देखोगे तो बहुत ही ज़्यादा वॉलेटिलिटी देखने को यहाँ पे मिलती रहती है। बहुत सारे लोग पूछते हैं सर रेमंड कंपनी में यहाँ पे जाना चाहिए, तो मैं तो फिलहाल अवॉइड ही करता हूँ यहाँ पे, राइट। अगर आप मैनेजमेंट से रिलेटेड कुछ चीज़ें देखोगे, कुछ कहानी अगर आप लोगों को रेमंड से रिलेटेड पता होगी तो इससे रिलेटेड आप लोगों को और भी मतलब इजी गाइडेंस यहाँ पे मिल जाएगा, राइट। तो बहुत सारे लोगों को शायद से इनके रिलेटेड मतलब कहानी भी यहाँ पे पता होगी, तो थोड़ा सा रिस्की लगता है, इतना तो मैं आप लोगों को यहाँ पे बोल सकता हूँ। सो जितने भी इंपॉर्टेंट बातें थी वैसे तो देखा गया तो सारी यहाँ पे मैंने कवर कर ली है। प्लस अगर हम लोग यहाँ पे जाते जाते अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो यहाँ पे इंडियन एडीआरस भी हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं। सर क्या कल तेज़ी रहेगी?
डिपेंड करता है यहाँ पे परफॉर्मेंस कैसे रात भर चलता है अमेरिकन बाजार का, एंड बहुत सारे खबरें के बीच भी हम लोग को चीज़ें बदलती हुई देखने को मिल जाती है। सो आप आईसीआईसीआई बैंक का एडीआर देख सकते हैं साढ़े तीन परसेंट तेज़ है। इन्फोसिस ऑलरेडी मैं आपको दिखा चुका हूँ छः परसेंट तेज़ी है। विप्रो भी आप देख सकते हो साढ़े पाँच परसेंट, टेक में ज़्यादा अच्छी तेज़ी है। H D F C bank ADR मतलब दोस्तों जैसे मैंने आपको बताया अमेरिकन डिपॉजिटरी रिसिप्ट, जो हमारे स्टॉक्स है इंडियन स्टॉक्स जो अमेरिका में लिस्टेड है वो उनका परफॉर्मेंस मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे चार परसेंट की तेज़ी है। देन अगर हम लोग टाटा मोटर की बात करें तो वो भी आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, वो भी हम लोग को अच्छा तेज़ देखने को मिल रहा है, राइट। इससे रिलेटेड मैंने डिटेल में वीडियो भी बनाया था, आप लोगों को एक अंदाज़ा आ जाता है। डॉक्टर रेड्डीज़ भी आप देख सकते हैं साढ़े तीन परसेंट की तेज़ी हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रही है। एंड देख मतलब देखा गया तो ये सारे हमारे इंडियन कंपनीज है जो वहाँ पे हम लोग को परफॉर्मेंस देते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। इससे रिलेटेड जैसे मैंने कहा डिटेल वीडियो मैंने बनाया, मैं कोशिश करता हूँ उसका लिंक ऊपर आई बटन पे देने की या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो आप लोग उससे रिलेटेड भी और भी चीज़ें जानकारी हासिल कर सकते हो। सो आशा करता हूँ वीडियो हेल्पफुल लगा होगा तो जरूर लाइक एंड शेयर भी कर देना। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video, तब तक के लिए बाय बाय।